नमस्कार दोस्तों, ठाटों का ही क्रम आगे बढ़ाते हुए आज हम बात करेंगे ठाट पर रियाज कैसे करते हैं। तो आगे चलने से पहले फिर से वही बात बोलूँगी कि अगर अब तक आपने मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप कर लें, क्योंकि आपको प्रतिदिन इसमें काफ़ी सारी जानकारियाँ मिलती रहेंगी और मेरा यही टाइम रहेगा, मैं इसी टाइम पर हमेशा पोस्ट करती रहूँगी। तो जब भी मैं पोस्ट करूँ आपको वो पोस्ट आपके पास एकदम से आ जाए, उसके लिए आप प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब कर लें। और आपसे ही जुड़े और भी जो लोग, जो भी संगीत प्रेमी हैं, जिनको भी इससे लाभ हो सकता है, उन सबके भी साथ मेरा ये चैनल शेयर करना ना भूलें। तो आगे बढ़ते हुए हम इस पर बातें करेंगे। तो ठाट की परिभाषा। ठाट एक विशेष प्रकार का जीवन शैली और कला प्रदर्शन है जिसका गहरा संबंध भारतीय संस्कृति से है। वह केवल शारीरिक अभिव्यक्ति नहीं है, बल्कि यह विचारों और भावनाओं का एक माध्यम है। ठाट में सुगठित भावनाएं और सहजता का सामंजस्य होता है। यह कला में निपुणता और गहराई को दर्शाता है, जिसके बिना कोई भी प्रदर्शन अधूरा है। आगे बढ़ते हैं। ठाट के प्रकार: नृत्य ठाट, संगीत ठाट, नाट्य ठाट। अलग अलग ठाट होते हैं, ये भी आपको पता होना चाहिए। नृत्य में भी ठाट होता है, जैसे नृत्य में ठाट शारीरिक भावों और मुद्रा को के माध्यम से भावनाओं को अभिव्यक्ति के लिए उपयोग किया जाता है। यह भिन्न प्रकार के नृत्य शैलियों में पाया जाता है, जैसे भरतनाट्यम और कथक। अनेक प्रकार के ठाट होते हैं। संगीत ठाट, संगीत में ठाट का उपयोग राग और ताल के माध्यम से किया जाता है। इसमें संगीतकार अपने भावनाओं और विचारों का प्रतिपादन करते हैं। ठाट की शैली गायकी में महत्वपूर्ण होती है। नाट्य ठाट, नाटकों में ठाट संवाद और शारीरिक अभिव्यक्तियों के माध्यम से कहानी कहना होता है। यह पात्रों की मनोवृत्तियों और भावनाओं को प्रभावी रूप से प्रस्तुत करता है। अब ठाट का अभ्यास विधि। ठाट का रियाज, ठाट के रियाज में विभिन्न प्रकार के अभ्यास शामिल होते हैं, जैसे शारीरिक व्यायाम, अभिव्यक्ति अभ्यास और आत्मसंवेदक तकनीक। इन विधियों के माध्यम से कलाकार अपने ठाट को विकसित करते हैं। मैंने पहले भी व्यायाम के बारे में तो पहले भी बहुत कुछ बताया है, अगर आपने नहीं देखा है तो मेरे पुराने वीडियोस को देखें, जिसमें मैंने मैंने ये बताया है कि स्वरों का वार्म अप कैसे किया जाता है, व्यायाम कौन कौन से योग हैं जो कि इनके लिए बहुत खास हैं आपके गायकी के लिए और आपको कैसे हेल्प करते हैं, तो उस वीडियो पर ज़रूर जाएं। महत्व ठाट का रियाज अनुशासन और नियमितता को बढ़ावा देता है। यह कलाकारी की गहराई को विकसित करता है और शारीरिक एवं मानसिक स्वास्थ्य को बनाए रखने में मदद करता है। नियमित रियाज से कलाकारों का आत्मविश्वास और अभिव्यक्ति कौशल बढ़ता है। ये तो हम सब समझते हैं कि जितना आप रियाज करेंगे, जितना आप नियमित एक्सरसाइज सब करते हैं, तो आपको उतना ही फायदा होता है। हिंदुस्तानी संगीत आंदोलित ठाट, यह ठाट गायक की उच्चतम मानसिकता को दर्शाता है। कर्नाटक संगीत युक्त ठाट, यह ठाट संगीत में तालबद्धता को बढ़ावा देता है। संपूर्ण नृत्य नृत्य ठाट, यह ठाट नृत्य प्रदर्शन में भावनाओं में के सार्थक प्रदर्शन को प्रस्तुत करता है। इस बात को समझने के लिए आप बार बार इस रिकॉर्डिंग को सुने, आपको ज़रूर से समझ में आएगा कि मैं क्या बोल रही हूँ इनमें। ठाट के लाभ ये हमने पहले भी किया है कि मानसिक स्वास्थ्य 40% बढ़ाता है। ठाट का नियमित अभ्यास मानसिक स्वास्थ्य को सुधारने में सहायक होता है। यह तनाव को कम करता है और एकाग्रता बढ़ाता है। 20% कलात्मक विकास, ठाट से कलाकारों का रचनात्मक दृष्टिकोण विकसित होता है। नियमित रियाज से कलाकार की कला में निपुणता आती है। 10% समुदाय का विकास, ठाट का अभ्यास समुदाय के बीच सांस्कृतिक समावेश को बढ़ावा देता है। यह एकजुटता और सहयोग की भावना को मजबूत करता है। 30% शारीरिक स्वास्थ्य, ठाट का रियाज शारीरिक विकास को बढ़ावा देता है और शरीर की सहन शक्ति में वृद्धि करता है। यह फिटनेस को बनाए रखने में भी मदद करता है। अब हम ठाटों का रियाज कैसे करते हैं इस पर बात करते हैं। तो सबसे पहले बिलावल ठाट आता है। बिलावल ठाट जिसमें कि सारे स्वर शुद्ध लगते हैं। तो हमेशा जब भी ठाटों का रियाज करें तो ये जो दसों ठाट है इनको एक साथ ही एक के बाद एक करते जाएं, आपके गले में बहुत फर्क आएगा अगर आप रोज इसको कर रहे हैं तो। सबसे पहले बिलावल, और फिर से मैं सी स्केल ही रखी हूँ, सी शार्प जो मेरा स्केल है। सा रे ग मा पा धा नि सा, सा नि दा पा मा गा रे सा। अब कल्याण में क्या है, म तीव्र है, तो सा रे गा मा पा धा नी सा सा नी दा पा मा गा रे सा। अब खमाज में नी कोमल है, सा रे गा मा पा धा नी सा सा नी दा पा मा गा रे सा। अब असावरी, असावरी में ग ध नी कोमल, तो सा रे गा सा रे गा मा पा धा नी सा सा नी दा पा मा गा रे सा। अब काफी, काफी में ग और नी कोमल लगते हैं। सा रे गा मा पा धा नी सा सा नी दा पा मा गा रे सा। अब भैरवी, भैरवी में रे गा धा नी कोमल, सा रे गा मा पा धा नी सा सा नी दा पा मा गा रे सा मा गा रे सा। ये भैरवी हुआ। भैरवी के बाद भैरव, जिसमें रे और ध कोमल लगते हैं। सा रे गा मा पा धा नी नी सा सा नी धा पा मा गा मा गा रे सा। तो जिसमें जो जो स्वर लगते हैं उन्हीं स्वर को लेकर के रियाज करना है। और इससे ये जब आप ऐसे वाला रियाज करते हैं आपके गले में बहुत ज़्यादा सुर बैठता है और आपको ठाटों का फर्क भी महसूस होता है। आपको कुछ दिन लगेगा, कुछ दिन करते करते फिर इसमें ऐसा हो जाएगा कि आपको बजाने की भी ज़रूरत नहीं है, आप अपने आप से गाएंगे। सा रे गा मा पा धा नी सा सा नी धा पा मा गा रे सा। ये भैरव था। अब मारवा, मारवा में रे कोमल, म तीव्र। सा रे गा मा पा धा नी सा, सा नी धा पा मा गा रे सा। अब पूर्वी, पूर्वी में रे ध कोमल म तीव्र। सा रे गा मा पा धा नी सा, सा नी धा पा मा गा रे सा। अब कोमल तोड़ी, तोड़ी में रे ग ध कोमल म तीव्र। तो सा रे गा मा पा धा नी सा, सा नी धा पा मा गा रे सा। तो ये थे इन दसों ठाट का एक जो रियाज जो बोला जाता है कि करना चाहिए, और इससे गले में भी काफ़ी असर आता है। और हम कोई भी गाना जो बोलते हैं कि उठाने में दिक्कत होती है, सही स्वर नहीं लगते हैं, आप ठाट का रियाज कीजिए, आपको फ़र्क दिखेगा, बहुत ज़्यादा फ़र्क दिखेगा इसके रियाज के बाद। और इसी के साथ आज के लिए इतना ही। Thank you. Do like, share and subscribe my channel. Thank you.